Hello dear students, welcome back to organise knowledge channel. और आज की जो वीडियो है उसमें हम डिस्कस करेंगे worksheet number thirty nine for class seventh, विषय गणित है। और ये worksheet आपके लिए सेवनटीन्थ ऑफ दिसंबर 2021 के लिए शेड्यूल की गई है। आज की जो worksheet है प्यारे बच्चों, उसमें हम प्रायोगिक ज्यामिति को कंटिन्यू करते हुए आगे पढ़ेंगे। सो, आज की जो worksheet है उसमें हम त्रिभुज में एस ए एस यानी साइड और एंगल और साइड अगर दिया हुआ है तो कैसे हम त्रिभुज की रचना कर सकते हैं, वो आज की worksheet का टॉपिक रहेगा। सो worksheet शुरू करने से पहले प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि आपको आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन वो समय से मिल जाए। सो, देखिए बच्चों क्या दिया गया है, आइए याद करते हैं। त्रिभुज की रचना करने से पहले हमेशा एक डैश खींचना चाहिए। तो क्या खींचना चाहिए? एक रफ जो है स्केच खींचना चाहिए बच्चों। हमने पिछले worksheet में पढ़ा था कि हमें त्रिभुज की रचना करने से पहले एक रफ स्केच बना लेना चाहिए जिससे हमें आसानी रहे। नेक्स्ट दिया गया है, हम एक त्रिभुज की रचना कर सकते हैं यदि हमें दिया गया हो तो हम कब कब एक त्रिभुज की रचना कर सकते हैं, ये भी हमने पिछली worksheet में ही पढ़ा था कि हमें क्या क्या दिया हुआ हो तभी हम रचना कर सकते हैं। तो आइए बच्चों इसका आंसर हम करेंगे। सो यहाँ से लिखेंगे, त्रिभुज की रचना करने से पहले हमें एक रफ स्केच खींचना चाहिए, ये आपका फर्स्ट का आंसर हो जाएगा। और हम एक त्रिभुज की रचना कर सकते हैं यदि हमें क्या दिया गया हो बच्चों, इसको थोड़ा सा जूम करेंगे। हमें क्या दिया गया हो, हमें तीन भुजाएं दी गई हो, ठीक है, यानी एस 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 तीनों भुजाएं दी गई हो तो हम एक त्रिभुज बना सकते हैं। दूसरा, कोई दो भुजा और उनके बीच का कोण दिया गया हो यानी एस ए एस जो हम आज पढ़ेंगे। और तीसरा, कोई दो कोण और उनके बीच की एक भुजा दी गई हो यानी ए एस ए दिया गया हो। और समकोण त्रिभुज में कर्ण और एक भुजा दी गई हो यानी आर एच एस ये दिया गया हो, ठीक है। तो अगर ये जो है दी गई है तो हम एक त्रिभुज की रचना आसानी से कर सकते हैं। तो ये आप लिख लोगे अपनी कॉपी में, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट देखिए आगे क्या दिया गया है बच्चों, त्रिभुज की रचना जब दो भुजाओं की लंबाई और उनके बीच के कोण का माप ज्ञात हो तो हम कैसे करेंगे। देखिए चरण एक है, एक रफ त्रिभुज बनाइए। दूसरा चरण है कि दी गई भुजाओं में से एक खींचिए, दो भुजा दी गई होंगी तो एक खींच लेनी है जिसमें शीर्ष सहित जिसके लिए कोण दिया गया हो। चरण तीन है, अभी हम साथ में बनाएंगे तो हमें ये क्लियर हो जाएगा। दिए गए माप का एक कोण चांदा या प्रकार की सहायता से बनाइए। तो जो कोण दे रखा है वो या तो डी की सहायता से या आप प्रकार की सहायता से बना सकते हैं।
चरण चार है, दिए गए त्रिभुज की दूसरी भुजा की लंबाई के बराबर लंबाई का एक चाप खींचिए, शीर्षों को मिलाइए और आप, आपको जो है त्रिभुज मिल जाएगा। अब यहाँ से हम त्रिभुज बनाना सीखेंगे। आपको दिया गया है एक त्रिभुज पी क्यू आर की रचना इस प्रकार कीजिए कि पी क्यू तीन सेंटीमीटर, क्यू आर पाँच पॉइंट पाँच सेंटीमीटर और पी क्यू आर का जो कोण है वो आपको साठ डिग्री का दिया हुआ हो। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, एक रफ त्रिभुज बनाएंगे। तो ये हमने एक रफ त्रिभुज जो है वो बना ली। अब हम क्या करेंगे, हम सबसे पहले एक जो है भुजा की लंबाई वो खींच लेंगे। जैसे हमने क्यू आर बना ली है, क्योंकि हमें कोण जो है वो क्यू दिया गया है, तो कोण क्यू दिया गया है तो हमारे पास जो क्यू है वो नीचे जो है भुजा आनी चाहिए, इस चीज़ का हम ध्यान रखेंगे। तो हमने क्यू आर ले लिया तो पाँच पॉइंट पाँच सेंटीमीटर। अब हमने क्यू पे जो है कोण बनाना है, तो क्यू पे हमने साठ डिग्री का कोण बनाया डी की सहायता से। तो डी की सहायता से बच्चों हमने साठ डिग्री का कोण जो है यहाँ पे बना लिया। अब हम क्या करेंगे, हम प्रकार को खोलेंगे, कितना, तीन सेंटीमीटर। स्केल की सहायता से हम प्रकार को खोल लेंगे और क्यू को केंद्र मानते हुए तीन सेंटीमीटर प्रकार को खोलते हुए और इस तरह से एक चाप लगा देंगे। अब ये चाप जो लग गई और आर जो हमने ले रखी है इसको हम ऐसे करके मिला देंगे, जैसे ये मिला दी, ये बन गई हमारी त्रिभुज। तो इस तरह से हम त्रिभुज बना सकते हैं। तो बहुत ही आसान है बच्चों, ये भी आपको सेम वही चरण दिए गए हैं। चरण दो है, पाँच पॉइंट पाँच सेंटीमीटर एक रेखाखंड खींचा, फिर क्यू पर कोण बनाया, फिर तीन सेंटीमीटर त्रिज्या लेकर चाप खींची और उनको मिला दिया। अब ये हमारे पास पी क्यू आर त्रिभुज बन गई। अब देखिए आपको अभ्यास के लिए एक प्रश्न दिया गया है। आपको एक त्रिभुज जो है खींचनी है एच यू टी, जिसमें एच यू पाँच सेंटीमीटर है, यू टी टू पॉइंट फाइव है और एच यू यानी यू एंगल दे रखा है। अब यू कोण दे रखा है तो हमें यू टी जो है हम नीचे ले लेंगे। तो हमने जो है क्या किया, हमने यू और टी ले लिया जो कि कितना है दो पॉइंट पाँच सेंटीमीटर, ठीक है। अब हम क्या करेंगे बच्चों, हम जो है यू के ऊपर यहाँ पर साठ डिग्री का कोण जो है वो बना देंगे। तो हमने ये कोण जो है डी की सहायता से कोण बना दिया साठ डिग्री का। अब क्या करेंगे हम, स्केल से माप के और पाँच सेंटीमीटर प्रकार को खोलते हुए हम जो है क्या करेंगे बच्चों, हम यू पर रखते हुए और पाँच सेंटीमीटर की चाप जो है वो हम लगा देंगे। और इस तरह से ये कितना हो गया, ये पाँच सेंटीमीटर हो गया और इसको हम इस तरह से उसके बाद मिला देंगे, ठीक है, टी से। और ये जो बिंदु है हमारा ये क्या है, ये हमारा एच हो जाएगा। तो ये हमारी त्रिभुज बन गई एच यू टी, ठीक है।
त्रिभुज कौन सी बन गई है? एच यू टी। तो इसी तरह से आपको अपनी कॉपी में बना लेनी है। तो ये थी बच्चों आपकी आज की मैथ्स की बहुत ही आसान सी worksheet. आई होप सभी बच्चों को ये क्लियर है। कोई भी डाउट है प्यारे बच्चों तो आप पूछ सकते हो। वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ इसको लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट worksheet के साथ। Take care, bye bye.